देश के जाने माने चौदह पत्रकारों का बहिष्कार करने के इंडी गठबंधन के फैसले पर विपक्ष में ही घमासान की खबरें आ रही है। इस फैसले से इंडी गठबंधन बैकफुट पर आ गया है। सवाल उठ रहा है कि अगर ये गठबंधन गलती से भी सत्ता में आ गया तो ये फिर से देश में इमरजेंसी लगा देंगे और जो उनसे सवाल पूछेगा उनको ही निशाना बनाने लगेंगे। ऐसे में देश के लोग ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या इंदिरा गांधी के राह पर ये इंडी गठबंधन चल पड़ा है और क्या एक बार फिर लोकतंत्र पर प्रहार की साजिश हो रही है। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 से पहले इंडी गठबंधन नए नए बिना सर पैर के हथकंडे अपना रही है कि कैसे भी लोगों के बीच चर्चा का विषय बने रहे हम लोग। इंडी गठबंधन की नीति और रणनीति इतनी अस्पष्ट है कि एक समय में गठबंधन जो फैसला ले रही है, अगले ही पल गठबंधन के घटक दल के नेता उन पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दे रहे हैं। रणनीति का हाल भी कुछ ऐसा ही है। सभी की अपनी महत्वाकांक्षा और हित है, उससे किसी भी तरह का समझौता करने के लिए कोई भी दल तैयार नहीं है। सभी दलों को लगता है कि हम ही सर्वोपरि हैं। बिना मेल के बने गठबंधन के फैसले भी बिना मेल के ही हो रहे हैं। ऐसा ही फिर हुआ है। क्या है खबर बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल BJP के विजय रथ को रोकने के लिए तैयार इंडी गठबंधन की मुंबई वाली बैठक में न्यूज एंकरों और टेलीविजन चैनलों को ब्लैकलिस्ट करने के निर्णय पर गहन चर्चा की गई। कांग्रेस और टीएमसी के नेता इसके पक्ष में थे, लेकिन कुछ दल इसके खिलाफ थे। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एक नेता का कहना है कि चुनावी मौसम में संवाद महत्वपूर्ण है। विपक्षी मोर्चे के कुछ नेता इसको लेकर थोड़े सावधान हैं। वो ये नहीं चाहते कि इसे बहिष्कार के रूप में देखा जाए, क्योंकि ये चिंताजनक लगेगा। रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि गठबंधन के अंदर ये स्पष्ट कर दिया गया है कि कहीं भी बहिष्कार शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। इसमें यह भी कहा गया है कि कुछ टीवी शो में पार्टी के किसी प्रतिनिधि को नहीं भेजा जाएगा। विपक्ष के लिए चिंता का विषय यह है कि इनमें से कई एंकर कुछ चुनावी राज्यों में लोकप्रिय हैं। वो प्रभावशाली और लोकप्रिय क्षेत्रीय चैनलों के प्रमुख भी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक एक कांग्रेस नेता कहा है कि चुनाव वाले राज्यों में ये शो मायने रख सकते हैं। हमें एक मंच की कमी खल रही है, लेकिन हमें मोरल पुलिसिंग की जरूरत नहीं है। हम वहां जा सकते हैं और अपनी बात रख सकते हैं, इसके बारे में जोर शोर से बोल सकते हैं। वहीं हिंदी समाचार चैनलों और उनके प्लेटफॉर्म से ये दल जवाबी हमला करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। वहीं विपक्षी गठबंधन द्वारा 14 न्यूज एंकर्स को बॉयकॉट करने के फैसले पर बिहार के सीएम और विपक्षी गठबंधन के सूत्रधार Nitish Kumar ने पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि उन्हें इस बारे में पता नहीं है। CM Nitish ने यह भी कहा कि हम क्यों पत्रकारों के विपक्ष में रहेंगे। जब पत्रकारों को पूरी आजादी मिल जाएगी तो पत्रकार को जो अच्छा लगेगा वो लिखेगा। उस पर नियंत्रण किया जाता है क्या? हम आज तक किए हैं क्या? ये उनका अधिकार है, हम उनके खिलाफ नहीं है। मतलब नीतीश भी इंडी गठबंधन के इस फैसले के खिलाफ दिख रहे हैं। वहीं एक सपा कार्यकर्ता ने कहा कि हम हमेशा से अपने संस्करण के साथ सोशल मीडिया पर जा सकते हैं, इसे टीवी से ज्यादा वायरल कर सकते हैं। यह डिजिटल स्पेस है जिसमें आकर्षण है। इस बीच ये भी चर्चा चल रही है कि विपक्षी दलों के शासन वाले राज्य सरकारों को इन समाचार एंकरों और चैनलों को दिए जाने वाले विज्ञापन भी बंद कर दिए जाने चाहिए। इस रिपोर्ट में सूत्रों के अनुसार कहा गया है कि कुछ नेताओं को लगता है कि यह संभव नहीं है और इससे उन्हें भी नुकसान होगा। कुछ पार्टियां कवरेज के बदले ये विज्ञापन देने पर निर्भर रहती है। इंडी गठबंधन के नेताओं को ये बताना चाहिए कि गठबंधन में जब एकमत नहीं हो पा रहा है तो मनमानी किसकी चल रही है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।